नमस्कार किसान भाइयों, मैं सत्यनारायण पाटीदार, Patel Kisan Mitra यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कृषि दवाइयों की जो फार्मूले के पीछे E C S C Z C W P W W S G W G S L ये किन कारणों से लगाया जाता है। हमारे 80 परसेंट के लगभग किसान भाई को यह पता नहीं है कि ई सी एस सी और आदि इनका मतलब क्या होता है और कौन सा फार्मूला ज़्यादा अच्छा काम करता है। किसान साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं इसी यानी इमल्सीफाइबल कॉन्सेंट्रेट टाइप के फार्मूले के बारे में, जिसे हिंदी में पारसीकरण मिश्रण भी कहते हैं। इस प्रकार के कीटनाशक, फफूंदनाशक या अन्य प्रकार की दवाइयों जिसके टेक्निकल नाम के पीछे इसी लिखा होता है। ये दवाइयाँ पानी में मिलने के बाद दूध की तरह बन जाती हैं, जैसे कि ट्राइजोफास, प्रोपेनोफास, टेबुकोनाजोल आदि अनेक प्रकार की कीटनाशक दवाइयों के पीछे इसी लिखा हुआ रहता है। किसान साथियों, इस प्रकार की दवाई चिपको ऑर्गेनिक सॉल्वेंट और दवाइयों का जो केमिकल होता है उसको मिलाकर तैयार किया जाता है। इन दवाइयों की जो प्रॉपर्टी होती है वो पानी जैसी पारदर्शी होती हैं। जैसे ही इसे पानी के साथ मिलाया जाता है, ये अपनी प्रॉपर्टी चेंज करके सफ़ेद रंग में बन जाती हैं। इस तरह की दवाइयों का ज़्यादा लंबा असर नहीं होता है, यह पत्तों पर से जल्दी उड़ जाती हैं। इस इस फार्मूले वाली दवाइयाँ जैसे ट्राइजोफास चालीस परसेंट ई सी, प्रोपेनोफास पचास परसेंट ई सी, टेबुकोनाजोल पच्चीस दशमलव नौ परसेंट ई सी प्रकार की होती हैं। दोस्तों, इस प्रकार की दवाइयों का स्प्रे मौसम साफ हो तभी करना चाहिए, यानी ज़्यादा बादल या तेज़ धूप और बारिश में इनका उपयोग नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये दवाइयाँ ज़्यादा क्रियाशील होती हैं और पत्तों पे अच्छी तरह से चिपकती नहीं है और जल्दी उड़ जाती हैं। ये दवाइयाँ ज़्यादा एक्टिव होती हैं। इसी फार्म वाली किसी भी दवाइयों को अन्य दवाइयों के साथ मिक्स नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये दूसरे केमिकल के साथ में जल्दी रिएक्शन करती हैं। दोस्तों, इस प्रकार की जो इसी फार्म वाली दवाइयाँ हैं, ये दूसरे फार्म वाली दवाइयों से थोड़ी सस्ती होती हैं। किसान भाइयों, अब बात करते हैं हम एसी फार्मूले के बारे में। एसी फार्मूलेशन मतलब सस्पेंशन कॉन्सेंट्रेट, यानी कैप्सूल के रूप में गाढ़ा तरल पदार्थ।
दोस्तों, जब इसी फार्मूले के साथ में वेटेबल पाउडर वाली दवाई को मिला देते हैं तो ये फार्मूला एससी में बदल जाता है। एससी फार्मूले वाली जितनी भी दवाइयाँ आती हैं, उनके टेक्निकल के पीछे एससी लिखा हुआ रहता है। एससी दवाइयों का जो केमिकल होता है, वो वेटेबल पाउडर के साथ मिलाया जाता है। यह गाढ़ा, सफ़ेद या मटमैले रंग का गोल होता है। इस तरह की दवाइयाँ पानी में घुलने में थोड़ा टाइम लेती हैं। इस प्रकार की दवाइयाँ ज़्यादा समय तक फ़सलों पर रिज़ल्ट दिखाती हैं। एस सी फार्मूलेशन वाली दवाइयाँ ज़्यादातर किसी भी दूसरे कीटनाशक केमिकल के साथ में मिक्स हो सकता है। इन दवाइयों को ज़्यादातर किसी भी मौसम में उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि ये वेटेबल पाउडर के साथ में अच्छे से चिपक जाती हैं। इसलिए दोस्तों, ज़्यादातर न्यू जनरेशन की जितनी भी दवाइयाँ आ रही हैं, वो एस सी फार्मूले वाली ही हैं। किसान साथियों, ये जो आप वीडियो में देख रहे हैं, इस प्रकार की जो एस सी फॉर्म वाली जितनी भी दवाइयाँ होती हैं, ये पानी में घुलने में थोड़ा समय और मेहनत लेती हैं। और दूसरी बात यह है कि एस सी फार्मूले वाली जितनी भी दवाइयाँ हैं, इसी फार्मूले वाली दवाई से थोड़ी कॉस्टली और महँगी पड़ती हैं किसान भाइयों को। दोस्तों, बात आती है कि ईसी और एसी में से सबसे बेटर कौन सी दवाई होती हैं। तो हम आपको कहते हैं कि एससी फार्म वाली दवाइयाँ सबसे ज़्यादा अच्छी होती हैं, क्योंकि इस फार्म वाली दवाइयों का रिज़ल्ट 30 से 40 परसेंट ज़्यादा मिलता है। दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम बात करेंगे Z C, W P, W W, S G, W G और एस एल वाली फार्म वाली कृषि दवाइयों के बारे में। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को लाइक करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे इस वीडियो को अधिक से अधिक किसान भाइयों के साथ शेयर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।